हाई दोस्तों मैं दिवेंत कुमार स्वागत है आपका आपके युडियो चैनल लक्षी जुकेशन में तो आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे decimal expansion of racial number और irrational number यानि कि आज हमें जो real number और उनके decimal expansion के बारे में बढ़ना है कि वो कैसे decimal expense होंगे या कैसा होगा terminating non-terminating ये कुछ words आपको मिलेंगे और इसको समझना है so हम जानते हैं पहले कि real number जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं बैया real number को दो पार्ट में बाटा गया है ठीक है एक rational number कहा जाता है एक rational number भी real होता है और एक irrational number भी जो होता है वो real होता है ठीक है rational number और irrational number ये दो प्रकार के हम जानते हैं कि हमारे पास number होते हैं और इन numbers में एक rational और irrational इनका collection ही क्या कहलाता है real number कहलाता है तो हम जानते हैं कि रेशनल नमबर जो होता है वो P by Q की फॉर्म में लिख सकते हैं जबकि रेशनल नमबर P by Q की फॉर्म में नहीं लिख सकते हैं और ये भी जानते हैं कि अगर ये इस फॉर्म में लिखा गया है तो यह किस फॉर्म में पी बाई क्योंकि फॉर्म में अगर नहीं लिखा गया तो कैसा होता है रूड एम टाइप का होता है जहां एम जो होते हैं वो आपके रियल लंबर होता है वो नेचुरल लंबर होता है तो कैसा expansion अगर कैसे पहचानेंगे कि ये terminating है या non term या rational number ये किस type का है किस type का rational number है ठीक है या real number जो होगा तो कैसा होगा rational होगा या irrational होगा जिसकी पहचान अगर decimal expansion की रूप में दी गई हो तो कैसे करेंगे तो देखिए कुछ examples को पहले मैं देखता हूँ माली जिया मैंने कहा कि 10.3 10 upon 3 10 को divide करते हैं 3 से क्या मिलेगा 1 आया point लगाते हैं 0 बढ़ाते हैं again 3 आया 9 again 0 बढ़ा लेंगे 3 9 again 0 आयेगा sorry 1 आयेगा 0 बढ़ाएंगे 9 तुम क्या देख रहे हैं कि ऐसे यह बढ़ता हुआ चल रहा है यानि कि अगर मैं divide कर रहा हूं किसको मैं अगर 10 को divide कर रहा हूं 3 से तो मुझे क्या मिल रहा है 3.333 आगे ऐसे मिलता हुआ चला जाएगा ठीक है इस type का आपको मिलता रहेगा तो यह इस एक तरीका हो गया अब क्या होगा समझ लीजिए मान लो मैंने कहा कि अब आप 7 को divide कर रहे 8 से तो example मैंने जो लिया तो मैंने कहा कि 7 को divide कीजिए किसे 8 से चला divide कर लेते है ठीक है जा सकता है table जी नहीं जा सकता है 0 बढ़ ले जाएगे 0 आएगा यहाँ 7 बचेगा 0 बढ़ जाएगा और 8 8 8 जा 64 ठीक किता बचेगा यहाँ 6 बच जाएगा 0 बढ़ लेंगे 8 7 जा 56 किता बचेगा 4 बच जाएगा ठीक है और 0 बढ़ लेंगे अगे और 8 5 जा 40 ठीक है यह पूरा कड़ गया यानि क्या है दिखा आपको 0.675 एक और एक्जामपल देते है 1 को डिवाट करते है 7 से 1 को डिवाट करते है 7 से देखें मैं क्या कर रहा हूँ decimal expansion के रूप में decimal के form में में लिख रहा हूँ यानि कि अगर आँ नंबर को decimal form में लिखा जाएगा तो किस तरीके से लिखा जाएगा कैसे राइट किया जाएगा कैसा बन के निकलेगा यह सारी बात होंगे ठीक है ठीक है 7 को डिवाट करते है 1 से ठीक है 1 को डिवाट करते है 7 से नहीं जा सकता है table 0 पाव जाएगा ठीक है यहां कितना जाएगा 1 पॉइंट लगाएंगे 0 पढ़ाएंगे क्या होगा 1 7 मंज़ो 7 3 आजाएगा अगें 0 पढ़ाएंगे 7 7 4 जा 7 4 जा 28 2 आजाएगा 0 पढ़ाएंगे 7 2 जा 14 6 आजाएगा 0 पढ़ाएंगे ठीक है 7 8 जा 56 4 आजाएगा 0 पढ़ादिए 7 5 35 5 आजाएगा 0 पढ़ादिए 7 7 49 1 आजाएगा तो आप क्या देख रहा है अब आगे क्या आ रहा है जहां से हमने सुरुवात 1 से की थी नाम वही मिल गया है यानि कि एगर मैं डिवाइट करना सुरू करूंगा तो मुझे क्या देख रहा है कि ऐसे नमबर्स में एक नमबर आप कुछ नमबर आप ब्लॉक के बाद में रिपिटेशन होता है देखिए वही नमबर फिर से आगे प्रोसेस दो करेंगे वही फिर से मिलता चला जाएगा 0.142857 और मैं इसके उपर क्या लगा दे रहा हूँ एक बार लगा दे रहा हूँ और जब यहाँ पर लिखा था 3.3 बार मैंने इसको लगा दिया देखिए दो तरीके से जो आपको नमबर दिखे अगर हम मेरे पास रिपिटेशनल नमबर था क्या बोलते हैं टर्मिनेटिंग जबकि मैंने यह जो एक्जामपल्स लिए यह दोनों एक्जामपल्स जो मैंने लिए यह क्या था नौन टर्मिनेटिंग का कैसा था नौन टर्मिनेटिंग पूरा पूरा डिवाइड नहीं हुआ जब remainder becomes 0 तो उसकों कहते हैं कि वो terminating है तो अगर यह terminating नहीं है तो क्या है ये? क्या है? अरे हाँ, बिल्कुल, क्या है? recurring है, non-terminating recurring ये भी क्या है? non-terminating non-terminating और क्या है? recurring non-terminating recurring so आप देखना ये number आपको क्या दिख रहा है? non-terminating recurring ये भी number आपको कैसा दिखा है? decimal expansion इसका non-terminating recurring जब कि यहाँ आप देख रहा है, वो क्या है? terminating आप ये नजर आया आपको कि अगर आपके पास कोई ratio number होगा, तो वो condition हो सकता है, या तो terminating होगा, अगर terminating नहीं है तो non-terminating word कह करके और क्या हैंगे? recurring, यानि repeat हो रहा है एक number of blocks जो हो रहा है यहाँ हम देखते हैं कि एक ही digit सिर्फ 3 जो है, वो बढ़ता जा रहा है, वो repeat हो रहा है जब कि यहाँ देख रहा है, कुछ number of blocks के digits जो है digit जो है, उसका एक number of block है यानि 6 digits, 5 digits, कुछ भी ऐसा हो सकता है तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि number of 6 digits का एक block है वो repeat हो रहा है so decimal expansion of racial number either terminating or non-terminating recurring यह हुआ, सर इसमें क्या होता है अगर यह racial number आ जाए ठीक है, यह racial number इसे हमने यह root 2 लिखा ना, तो इसका हम कहा देते हैं 1.414 ऐसे बढ़ता हुआ ही चलता है, मतलब यह नहीं है कि यही number repeat हो रहा है अगर हम divide करना इसको शुरू भी कर देंगे, ठीक है तो जब divide करना इसको शुरू भी कर देंगे, तो क्या होगा वो repeat होना, repeating होगा वो पढ़ता चला जाता है, जिससे आपने देखा होगा पाई की value, ठीक है हम लोग generally कह देते हैं 3.14 जबकि 3.14 नहीं, इसके आगे और भी digits है ठीक है इससे आगे और भी digits हैं, तो यह क्या है non-terminating, non-recaring है ठीक है, जो divide नहीं हो पाएगा generally हम इसको 1.10, 100, 100, 100 ऐसा लिख देते हैं जिससे की हमें आसानी से समझना हो जाए जिससे हम आसानी से समझा जा सके कि यह कैसा repetition होगा कैसा इसका निकल जाएगा देखिए, यहाँ पर जो लिखा गया है पहले 1, 0, 100, 100, 100 यह क्या हो रहा है repeat एक ही number यानि कि एक ही digit का या दो digit का block नहीं repeat हो रहा है सिर्फ 0 की संख्या बढ़ती जा रही है हर एक step में 0 की संख्या बढ़ रही है यह शो करता है कि जो कोई भी decimal expense of erasion number होगा वो non-terminating non-recurring होगा क्या है यह non-terminating non-terminating and उसी में non-recurring recurring कहले या repeating कहले दोनों का मतलब एक ही है तो सारी बाते डिसकस हुई और आपने जाना rational number का terminating होता है या तो non-terminating recurring होता है और जो irrational number होता है वो non-terminating non-recurring होता है अब इसके बाद में देखिए मैं आपको बतातू कि πाई जब कि हमेंने पूरा numbers नहीं लिखे है जो पाई होता है पाई की value को जो decimal form में सबसे पहले लिखा गया वो arc medis के दौरा किसके arc medis के दौरा सबसे पहले इसको compute किया गया तो value of pi in decimal form computed by किसके arc medis के दौरा किया गया अब हम जो देखेंगे आज इनके solutions देखेंगे exercise 1.3 किस तरीके से number solve किये जाते हैं तो दोस्तों देखते हैं पहला question इस exercise का write the following in decimal form and say what kind of decimal expansion each has यानि कि इसको हमें किसमें decimal form में लिखना है और उसके बाद में उसका kind बताना है कि किस प्रकार का decimal expansion है चले इसको देख लिएते हैं आपको पता है कि 100 से अगर डिवाइड किया जाता है अगर किसी भी number को हम 100 से डिवाइड करते हैं तो जितनी number आप zeros यानि कि decimal fraction इनको कहा जाता है जब ये 1 upon 10 ये 1 upon 100 ऐसा कुछ लिखा होता है जिसके नीचे denominator में 100 लिखा होता है तो उनको decimal fraction कहा जाता है तो decimal fraction में हम जानते हैं कि जितने भी zeros होंगे ठीक है जितने zero है यहाँ पे उतने digit से पहले क्या लग जाता है point और भई यहाँ पर zero लगाना पड़ेगा तो हम क्या देख रहा है ऐसा divide करने के बाद अगर हम देखेंगी जो मुझे मिलेगा यह क्या मिल रहा है terminating मिल रहा है क्या मिलेगा यह terminating मिल जाएगा और उसके बाद में अगर हम 11 को 11 से ठीक है 1 को divide करते हैं तो भई यहाँ क्या होगा पहले 0 बार ले जाएंगे नहीं जाएगा 1 लिखा जाएगा ठीक है फिर point लगाएंगे 0 बढ़ाएंगे अभी भी नहीं जा सकता है 0 बार ले जाएंगे 10 आज जाएगा फिर 0 एक और बढ़ाएंगे 9 होगा 99 1 लिखा जाएगा फिर 0 बढ़ाएंगे, table नहीं जाएगा 0 लिखेंगे, एक और 0 बढ़ाएंगे यानि थोड़ा minute पहले 0 बढ़ ले जाएंगे और 10, फिर उसके बाद 0 बढ़ाएंगे 9, क्या दिख रहा आपको कि इसका जो answer मुझे दिख रहा है वो 0.0909----- यानि कि क्या कह सकते हैं कि यह 0.0 क्या है, बार है तो अगर 0.0 बार हम इसको देखेंगे तो यह क्या है, non-terminating यह decimal expansion है non-terminating लेकिन क्या हो रहा है, recurring है ठीके, यह मुझे वही बार-बार repeat number मिल रहा है यहाँ पर 2 block है, जो repeat हो रहा है 2 block repeat हो रहा है तो यहाँ पर देखेंगे इसको हम, देखें, अगर 4 1 upon 8 लिखा है, 8 means क्या लिखा है 8 को हम 1 को divide करेंगे 8 से, क्या मिलेगा बाई, 0 बार ले जाएंगे 0 आजाएगा, 1 लिखा जाएगा 0 बार ले जाएगे, 8 यहाँ से 2 आ गया, 0 बार देंगे 2, और यहाँ 16 4, 0, अपके दिवार 5 बार, ठीक है, 5 टाइम चले जाएंगे 40 आजाएगा, cancel out होगा remainder जहाँ 0 आजाए, तो यहाँ पर क्या होगा, 4.125 5, क्या मिलेगा इसका यह terminating है, कैसा expansion है यह terminating है, और आपको पहचाने का तरीका भी मैं आपको बभी बता रहा हूँ अब थोड़ा बेट कर लें so 13 से डिवाइड करेंगे 3 को, ठीक है, पॉइंट लगाएंगे 0 तो रहेगा, यह रहेगा, पॉइंट लगाएंगे 0 बढ़ाएंगे, 3 बार जाएगा 3 बार नहीं जाएगा 2 टाइम जाएगा, 26 4 आज आएगा, 0 बढ़ा देंगे कितनी बार जाएगा, 3 टाइम जाएगा और यह 39 होगा सब्टेट करेंगे, 1 आज आएगा 0 बढ़ाएंगे, टेवल नहीं जाएगा 0 लिखेंगे, एक और 0 यहाँ बढ़ा देंगे और 13, 7 जा 91, ठीक है 9 आगया, 0 बढ़ाएंगे और कितना मज आएगा 8 जा, 78 कितना आज आएगा, 12 0 बढ़ाएंगे, और 9 जाएगा 117, 3 आगया जैसे यह 3 जहाँ पर आया महीं से क्या हो जाएगा, वो रिपिट होना सुरू हो जाएगा तो हम इसका रिपिटेशन देखेंगे 0 पाइंट, क्या मिलेगा इसका रिपिटेशन क्या मिलेगा 0.230789 यानि कि यह क्या है non-terminating है, ठीक है कैसा decimal expansion है non-terminating, और क्या है recurring, ठीक है non-terminating लेकिन recurring 2 upon 11 भी 1 upon 11 जैसे किया था न, वैसे 2 upon 11 होगा, तो अगर हम 2 upon 11 की बात करते हैं, तो क्या लिख देंगे इसको, 2 into 1 upon 11 और 2 into 1 upon 11 को जिनी निकाला गया, वो 0.09 बार लिखा गया तो क्या हो जाएगा, यह 0.18 1,8 बार हो जाएगा और यह भी क्या होगा non-terminating, यह भी मैं जो देख रहा हूँ, वो non-terminating और recurring इसका भी आ रहा है sorry, recurring आ रहा है ठीक है, recurring आ रहा है तो अगर यह 400 लिखा हुआ है तो 400 को यहां मैं divide कर देता हूँ, इस question के लिए ठीक है, 329 divide करेंगे 400 से कितनी बार जाएगा, भाई 0 बार जाएगा ठीक है, 0 लिखा जाएगा फिर point लगा देते हैं, थोड़ा सा तेज कर रहा है ठीक है, क्योंकि यह सेम ही बाते होगी चलो 0 बार पहले ले जाते है आपको समझ में आ जाए 329, point लगाएगे 0 बढ़ाएगे, 84 के 32 होता है ठीक है, तो यहां पर कितना आ गया यह cancel out होकर के 90 आ गया फिर 0 बढ़ाएगे, 2 times ले जाएगे 800, 1 आ जाएगा 0, एक और 0 बढ़ाएगे फिर 2 times ले जाएगे, कितना जाएगा 800, 2 लिखेंगे, और 0 बढ़ाएगे और कितनी बार जाएगा, 5 times आएगा तो यहां cancel out होगा तो अगर 329 देखेंगे, 329 जो मुझे मिल रहा है, उसका मिल रहा है 0.8225 क्या है यह terminating है, क्या है यह terminating है, ठीक है अब आप देखें, कि मतलब क्या था मेरा कहना और इसको solve करनी के बाद में मुझे discussion जो आपको यह नजर आ रहा है, कि अगर कहीं denominator, ठीक है किसी भी fraction में, किसी भी rational number में अगर denominator क्या दिख जाए क्या दिख जाए, 2 power N, या 5 power M, या both 2 power N, 5 power M तो उसका जो मिलेगा, वो terminating ही मिलेगा, क्या मिलेगा terminating ही मिलेगा जो कि इसमें करके दिखाना था, कर decimal form में ना लिखना हो कहता, सिर्फ कहता कि what kind of decimal expansion each have, तो मैं क्या करता, मैं सिर्फ इसको यही rules लगा देता, यह जो trick type का है, है ना जो नियम है, जो denominator हम देख करके बता सकते हैं कि वो terminating है, या non-terminating recurring, तो अगर हम 100 देख रहा है, 100 क्या हो रहा है भाई, 4 है और 25 है 4 को जानते है, 2 का square है और यह 5 का square है, तो मुझे यह क्या मिल जाएगा terminating मिल जाएगा, लेकिन अगर कहीं, जो हमारा denominator है, वो ऐसा नहीं है, कोई और number भी उसमें include है, ठीके, कोई और number है तो वो क्या देगा, non-terminating recurring देगा, ठीके तो यहाँ 8 था, आप देख रहा है, terminating मिल जाएगा, 400 है 400 में क्या होगा, 400 में क्या होगा, भाई, 400 की हम बात करते हैं, अगर, तो 400 में क्या होगा, 4 into 100 और 100 को पहले बता चुके हैं, ठीके 100 क्या होगा, 2 power 2 और 5 power 2, और इसका भी हो जाएगा 2 power 2, तो इतनी सारी चीज़े हम जो देखेंगे, अगर वो terminating के लिए, ठीके, terminating के लिए क्या देखना आपको पड़ेगा, 2 power n, 5 power m, या तो 2 power n, 5 power m, बोथ रहेगा अगर, तो वो terminating decimal expansion देगा, ठीके, अगर इससे कुछ अलग हो जाता है ये digit के बज़ाए, कोई और number आजाए, prime factor निकाले हम तो क्यों का, ठीके, denominator का prime factor निकालते हैं, और इसके बज़ाए, कोई और number होता है, तो वो non-terminating recurring देगा, आईए, अब हम अगले question को देखते हैं, so student question number second जो कह रहा है आपका, बता जाए रहा है कि 1 upon 7 का decimal expansion ये होता है, can you predict what the decimal expansion जिनने number दिये गए हैं, और तो actual doing, the long division, if so, how, कैसे, तो बिल्कुल just, निकाल सकते हैं, कैसे निकाल सकते हैं, देखिए, given है, ठीके, क्या given है आपका, कि 1 upon 7 जो है, ठीके, 1 upon 7 जो है, वो 0.142857 root लगा हुआ है, इस पे, ठीके, सरी, repeat लगा हुआ है, so अगर 2 upon 7 मुझे बताना है, तो क्या काम करेंगे, 2 into 1 upon 7 कर लेंगे, ठीके, तो 2 into, और इसकी value, जो है, 0.142857 बार, so 2 से multiply करने के बाद, कितना हो जाएगा, 14, 1 जाएगा, 10, 11, 1 जाएगा, 16, 11, 17, 1 जाएगा, 2, 2, 4, 5 जाएगा, और यहाँ, 8 जाएगा, यह 2 जाएगा, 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 ऐसा ही करेंगे, ऐसा माल लीजिए हमें, 3 upon 7 है, तो क्या हो जाएगा, 3 into 1 upon 7, और यहाँ पर क्या करेंगे, 1 upon 7 की value कर लेंगे, 4 upon 7 है, तो 4 into 1 upon 7, यहाँ पर आप रख करके, उसकी value, और find डिजे, ऐसे 5 upon 7 है, तो क्या करेंगे, करके, जिस तरीके से हमने 2 को multiply किया है, similarly हम क्या करेंगे, 3 upon 7, 4 upon 7, और 5 upon 7, 6 upon 7 को भी solve कर लेंगे, given है, यह आपने पहले introduction की वीडियो में, जो starting की वीडियो में भी आपने देखा होगा, किसकी value को किस तरीके से find किया गया था, जबकि हमने वहाँ पर divide किया था, 1 upon 7 को, यहाँ 1 upon 7 की value दे दी गई है, और ऐसे ही 2 upon 7, 3 upon 7, 5 upon 7, 6 upon, जितना भी कह रहा है, क्या करें, 2 से कह रहा है, तो 2 से multiply कर दीजिए, 1 upon 7 की value को, 3 से कह रहा है, तो 3 upon 3 से multiply कर दीजिए, आईए, अब अगले question की तरफ चलते हैं, और देखते हैं, कि वो क्या है, सो student देखते है, question number 3, यहाँ पर कह रहा है, repeat कोई भी होता है, आपने देखा था, repeat होना, non-terminating, या non-terminating recurring, उन दोनों cases में हमने जो देखा था, वो क्या मिलता था मुझे, recent number कोई तो हमने किया था, तो recent number यानि P by Q के form में लिखा जा सकता है, हम जानते ही है, तो इसको हमें express करना है, और इसके लिए क्या काम करेंगे, इसके लिए हम काम करेंगे, क्या करेंगे, पहले यह जो equation होगा, इसको माल लेंगे x, ठीके, इसको माल लिए गया x, x is equal to 0.6, ठीके, बार, या इसको ऐसा लिख सकते हैं, क्योंकि जानते हैं कि यह क्या होता है, repeat हो रहा होता है ना, तो यह equation हम first माल लेंगे, x is equal to 0.6 bar, या x is equal to 0.666 dash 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 लगता चला जाएगा, यह इस equation first को 10 से multiply करेंगे, अच्छा 10 से क्यों multiply करेंगे, क्योंकि single digit ही है, क्योंकि गल्तिया है लोग क्या करते हैं, 6.12 लखा हुआ है ना, यह से कर देते हैं, 10 लिख देते हैं, यह wrong हो जाता है, यह wrong है, क्योंकि यह number repeat हो रहा है, और अगर repeat होगा, तो हम directly इसको नहीं लिख सकते हैं, समझेगा, ठीक है, तो हम यहाँ इस तरीके से follow करेंगे, और क्या हो जाएगा आपका, 10 into yax is equal to, 10 into 0.666 dash dash चलता रहेगा, 10 से multiply करने पर, 1 point क्या होता है, right side में जो होता है, वो बढ़ जाता है, तो क्या हो जाएगा, यह 6.6666 dash बढ़ता चलेगा, और 6.6 bar यह लिख दिया जाएगा, और यहाँ आपका क्या है, यह 10x है, यह equation बनेगा second, अब क्या काम करेंगे, equation second में से equation first को subtract कर देंगे, तो क्या मिल जाएगा, आपका यह 10x is equal to 6.6 bar, और x is equal to 0.6 bar, क्या हो जाएगा, यहाँ से 0 हो जाएगा, यहाँ से 6, यहाँ से subtract किया, तो 9x आगया, ठीक है, 9x आगया, so x is equal to 6 upon 9, divide करेंगे, 2, यह 3, x is equal to 2 upon 3, यह हमारा solve करने का method है, अब इसके लिए मैं trick क्या apply कर सकता हूँ, इसके लिए अगर हम चाहें, तो trick को apply कर सकते हैं, और वो trick क्या होगा, देखिए, यहाँ पर क्या दिख रहा है, उपर जितने भी number होंगे, क्या है, सर 6 है, 6 लिख दीजे, क्या लिख दीजे, 6 लिख दीजे, और नीचे क्या लिख दीजे, 10, 6 अपान 9, और आप देखेंगे, कि 2 अपान 3, इसकी भी वैल होगी, clear, यह trick हम apply करके, और आसानी से इसको भी, निकाल सकते हैं, जैसे यहाँ आपके देखें, यह क्या गाम करना होगा आपके लिए, अगर इसको हम trick के दवार apply करें, ठीके, तो क्या हो जाएगा, उपर कितना है, 47 है, छोले 47 हो गया, क्या करेंगे, 4 सब्रेट कर देंगे, और बीचे कितना हो जाएगा, 100 हो जाएगा, और इसमें से कितना माइनस करेंगे, कितना माइनस करेंगे, 10 माइनस कर देंगे, तो क्या हो जाएगा ये 43 upon 43 upon 90 हो जाएगा उसकी value जो मिलेगी आपको 43 upon 90 मिल जाएगी ठीक है अब इसको अगर हम मालीजे पूरे form में मुझे करना है अगर मुझे इस trick के द्वारा ना करना हो solve कैसे करना होगा तो देख लीजे ये solve कैसे किया जाएगा ठीक है solve कैसे किया जाएगा क्या काम करेंगे ये मानेंगे first equation इसको first equation मान के चलखेंगे 0.47 बार यानि कि ऐसा भी कह सकते हैं इसको 0 question था 0.477 dash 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 तो क्या मिलेगा इसको multiply करेंगे 10 से multiply करेंगे 10 से multiply करने के बाद में क्या मिलेगा ये 10x मिल जाएगा और ये एक digit इधर आगी चला जाएगा तो क्या हो जाएगा 4.77 dash dash यानि 4.7 bar जबकि मुझे क्या करना है यहां से subject कर नहीं सकते हैं अब equation first को ही ये बना तो second है equation first को ही किसे 100 से multiply करेंगे total digit इसके decimal के बाद में वो एक repeat हो रहा है और दूसा repeat नहीं हो रहा है तो दो ही digit माना जाएगा तो 10 से 100 से multiply करेंगे तो 100 से multiply अगर इसको हम करते हैं तो कितना मिल जाएगा 100x हो जाएगा और 2 digit आगी चला जाएगा 47.7 ठीक है dash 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 यानि कि 47.7 bar मिल जाएगा तो यह 100x है अब आपका यह equation 3 बन जाएगा equation 3 में से आप equation 2 को सब्टेट कर दीजे 100x is equal to 47.4 बार और 7 बार और यहां से क्या आया 10x is equal to और कितना है 4.7 बार कितना हो जाएगा यह 0 यहां गया 43 यहां से सब्टेट करने पर कितना आगया 90x तो क्या मिला x is equal to 43 upon 90 जोकि trick में आपने बताया मैंने आपको बताया 47 minus 4 upon 100 minus 10 कितना मिला 43 upon 90 तो देखो आसानी से कितने आसानी से इस question को हम solve कर सकते हैं हम trick को apply करें तो भी हो सकता है अब यह आल आप खुश कर लीजे क्या लिखा हुआ है कितने डिजिट है इसमें आपको trick भी apply कर सकते हैं अदर्वाइस वे से trick apply करते हैं तो कितना हो जाता है यह 100 ठीक है 100 और total कितना आजाएगा कितने 0s है 3 0s है 1 ही डिजिट इसमें क्या हो रहा है ठीक है अगर हम सब्टेट करना चाहेंगे तो क्या होगा 001 001 का मतलब जो होता है वो 1 ही हो जाता है तो इसका जो answer आएगा वो 1 upon 999 तो आसानी से इस question को आप solve कर सकते हो और इसको कर लीजिए आप चाहे descriptive method जाएए और या sort trick method से जाएए इस सारी trick भी apply आप कर सकते हैं और exact value जो सही होनी चाहिए वो भी आप कर रहेगा clear आए अगले question को देखते हैं so study question number 4 जो देखते हैं क्या लिखा हुआ है कह रहा है कि express करिए 0.999 को किस form में P by Q के form में express करिए और P by Q के form में express करने के बाद ये बताइए कि answer कैसा आया है तो उस पे हमने teacher से classmate से discuss करना है पहले तो इसको निकाल लेते हैं न क्या है 0.999 9- यानि 0.9 बार लिखा हुआ है इसको मान ले या ये मान ले दोनों का form एक ही होता है ये expanded form में है और ये थोगा सा short form में लिख दिया गया है तो क्या करेंगे इसको 10 से multiply कर देते हैं ठीक है 10 से इसको multiply कर देते हैं equation first है ये equation first है इसको 10 से multiply करते हैं तो 10x is equal to क्या मिल जाएगा 9.9 बार मिल जाएगा और क्या काम करेंगे equation second जो बनेगा ये इसमें से first वाले को minus करेंगे 10x is equal to 9.9 बार और x is equal to 0.9 बार तो क्या मिलेगा यहां से 9.0 हो जाएगा और यहां से 9x हो जाएगा 10x is equal to 9 upon 9 cancel out होगा x की value 1 जबकि आपने पढ़ा कि क्या दिख रहा है आपको नमबर भुरा दिख जा रहा है न और कोई problem इसमें नहीं है कैसा दिखा 1 दिखा न आप देखो कि 0.999 कितना करीब है 1 की यह बहुत करीब है भाई हम जानते हैं कि 0.9 के बाद क्या आता है 1.0 आता है 1.0 का मतलब 1 होता है तो 0.9999999 इतना past में है कि अगर हम इसको solve करते हैं तो वो पता नहीं लगा आते हैं कि कितना आएगा ठीके तो यह चीज़े हैं जदा problem की चीज़े आप में नहीं समझेगा कि कुछ अलग answer है बस इतना past miss की value है ठीके बहुत past miss की value है इसलिए आपका जो answer आ रहा है वो बना जाएगा आएगे अगली question की तरफ चलते हैं और देखते हैं क्या है तो आप लोग देखें question number 5 what can the maximum number of digits be in a repeating block of digits in the decimal expansion 1 upon 17 बताया गया था कि अगर 1 upon 17 मतलब अगर 2 power तो बताया गया था आपको कि अगर denominator 2 power and 5 power नहीं कि 2 और 5 के जो है product के form में नहीं लिखे गए है ना denominator यानि prime factor निकाल रहे हैं हो जिनका वो सिर्फ 2 और 5 ना आए इसके वज़ाए कोई दूसरा number आ जाए तो वहाँ जो मिलता था वो terminating ना हो करके non-terminating लेकिन recurring या repeating होता था तो कहता है कितने block होगा चली 17 से डिवाइड करेंगे किसको 1 को आपको पता है कि point के बाद में बहुत सारी number होते हैं तो हम point लगा लेंगे और पहले तो 0 बार ले जाया आता है 0 यह हुआ 1 point लगाए 0 बढ़ गया यहाँ पे नहीं जा सकता है 0 बार ले जाएंगे ठीक है टेबल आपको बता है 17 85 कितना बज गया 15 बज गया 0 बढ़ाएंगे और 17 का टेबल बढ़ेंगे कि हमारा होगा वो कितना आ जाए तो 178 कितना होता है 136 होता है कितना बज गया 4 और 1 बज जाएगा 0 बढ़ाएंगे again 178 134 कितना आ गया 4 जिरो बढ़ाएंगे 17 दुनना 36 ठीक है यहां 6 आ गया 0 बढ़ाएंगे 173 क्यावन कितना आ गया 9 0 बढ़ाएंगे 175 85 5 आ गया 0 बढ़ाएंगे अग कितनी बार जाएगा तो 17 दुनना 34 कितना बढ़ाएंगे यांस करते हैं 16 ठीक है डिवाइट करते हैं 16 तो 0 बढ़ा लेंगे यहां पर और 179 113 पन कितना बढ़ाएंगे 7 बढ़ाएंगे 174 68 2 बढ़ाएंगे 17 इकम 17 3 बज गया 0 अगें 171 17 13 बज गया 0 बढ़ाएंगे 178 136 बढ़ाएंगे 177 119 119 बढ़ाएंगे 17 17 16 102 बज गया 8 0 बढ़ाएंगे अगें 17 85 85 ज़्यादा हो जाएगा सो कितनी बार ले जाएंगे 17 64 64 4 बार ले जाएंगे कितना हो जाएगा 68 कितना बज गया 12 बज जाएगा 0 बढ़ाएंगे 17 सही कर रहे हैं देखिए पार्ट हम यहाँ पर इतना बढ़ता चल दा है बढ़ता हुआ चल रहा है 17 119 एक बचा रिमेंडर ठीक यहाँ देखो मैंने यहाँ पर इतने तक जागर के मैंने रिमेंडर किया इचली मैं रिमेंडर नहीं है यहाँ से हम देखेंगे कि जो हमारे पास यह डिजिट रिबिट होना शुरू जाएगा क्योंकि वन आपके पास स्टार्टिंग में था अभी आप वन को ही डिवाइट कर रहे हैं तो यह सारे नमबर्स मिले थे और रिपेटिंग बुट्इग बुलाग होगा मउनका होगा वे किते डिजिट का होगा 16 डिजिट का रिपेटिंग बुलाग होगा यानि जो वन आपके को तो इस सबस्क्राइब यब gin n बुट्पें number in the form of P by Q Q not equal to zero where P and Q are integers with no common factor other than one and having terminating decimal expansion यानि कि क्यारा है कि हमने कई examples देखे P by Q कि जिनमें terminating जिसमें आता था उसमें क्यों क्यों क्या है आपका denominator है तो क्योंकि क्या properties इसमें सो होगी आपको यह बताना क्यों क्या सो करता है देखा मैंने पहले आपको बताया यहां पर माली जे मैंने कहीं 7 लिया और 7 को मैं 5 से डिवाइट कर रहा हूं ठीक है 7 को हम 5 से दिवाइट कर रहा है तो क्या मिलेगा 5 वरूज़ा 5 टू मिल जाएगा पॉइंट लगाएगे जीरो मिलेगा और 5 वोज़ा 20 ठीक है एक एक इसेंपल आपने यह देखा अमाली जे 7 को मैं 2 से डिवाइट करूं ठीक है टू से डिवाइट करते हैं 2 3 2 3 6 आज आएगा 1 यहां पॉइंट लगाएगा और यह 0 पढ़ा जाएगा तो कितना हो जाएगा ठीक है जबकि मैं अगर 7 को 3 से डिवाइट करता हूं ठीक है तो क्या मिलेगा 3 2 जा 6 पॉइंट लगाएगे 0 पढ़ाएगे 3 9 फिर 1 लगाएगे 0 पढ़ाएगे 3 ऐसे बढ़ता बहा चला जा होते हैं डिनोमिनेटर जो डिनोमिनेटर क्यों है डिनोमिनेटर क्यों मॉस्ट भी है ना मॉस्ट भी इंदा नहीं पूरा बात ऐसे लिख सकते हैं क्या लिख सकते हैं दब प्राइम दब प्राइम फेक्टर ऑफ डिनोमिनेटर क्यों जो क्यों के डिनोमिनेटर होने चहीं ह denominator Q must be must be must be and the form of kya kya form on a cheese cup 2 power and 5 power m और both 2 power and 5 power m 4 किसके लिए terminating decimal expenses के लिए मुझे जो मिलना चाहिए Q वो क्या मिलना चाहिए या तो 2 के form कर रहा है या तो 5 के form कर रहा है या तो दोनों 2 और 5 के form कर रहा है यह समझेगा ठीक हैं यह समझके रखिए कि जो क्यों होना चाहिए वो दोनों के form में रहेगा तब ही होगा अगर क्यों यहां मैं देख रहा था कि 3 आ गया जीसे मैंने इसको लिखा प्राइम मालीजी मैंने चोड़े जोड़े नंबर्स लिए हैं ऐसे बड़े बड़े नंबर्स भी आपको मिलेंगे जिसमें प्राइ स्टूडेंट क्षिशन नंबर्स 7 कह रहा है राइट 3 नंबर्स कुछ डेसिमल एक्सपेंस अना नॉन टर्मीनेटिंग नॉन रिगरिंग अब बताया गया था कि नॉन टर्मीनेटिंग नॉन रिगरिंग के लिए जो हमें 3 डिफरेंट का है मतलब ऐसा नहीं कोई भी आप सकते हैं तो पहला वाला जो होगा मेरा वह क्या लिख देंगे 1.1010010000 ठीक है ऐसे मारा पहला हो गया दूसरा आप कहा दें तो 0.1 2 1 2 2 1 3 2 1 4 टैमस 2 ऐसे बनता जाएगा कुछ भी लिख सकते हैं जीरो पॉइंट टू जीरो टू डबल जीरो टू टू ट्रॉबल जीरो यह सब हमारे के वाजाएंगे नॉन टर्मिनेटिंग नॉन टेकरिंग होगा सबसे बेस्ट एक्जाम्पास ऐसे ही आपको दीजेगा कभी भी आना क्यूंकि पाई किस वैलूज है या किसी नंबर को इसा डिवाइड करते हैं कि जिसे की आपको कंफ्यूज हो तो ऐसे एक्जाम्पल मन दीजेगा यह बेस्ट एक्जाम्पल आपका तो इसी को दीजेगा पाइंट तो जब स्टार्ट कर रहे थे सेकंड साइट सेकंड कोशन था तो उसमें आपने यह देखा था कि 5.7 आया था तो जो 5.7 आया था उसको क्या किया गया था 5 इंटू 1.7 क्या था 0.142857 यह था ना सो मल्टिपलाई जब करेंगे तो कि हम अच्छे मैं ऐसा क्यूं कर रहा हूं देखे मुझी क्या कह रहा है वह इर्रेशनल नंबर निकालने के लिए कह रहा है तो इर्रेशनल नंबर निकालने के लिए सबसे बेस्ट आप कर हैज़ा कि उसको क्या कर लिजे डेसिमल एक्सप जाएगा 10 12 14 बना जाएगा 20 21 2 आ गया और 7 यहां 0 क्या दीख रहा आपको 0.74285 यह हो गया अब क्याराए कि 9 अपान 11 को भी सॉल्ब कर लेते हैं 11 से डिवाइड करेंगे इसको 9 को अब इसके बीच में आप देख रहे हैं यहां इसके बीच में आप देख रहे हैं यहां और यहां जो है वो 8 बने इसकी बीच में जानते हैं अगर आप आराम से चलेंगे तब भी 10 दिख जाएगा वैसे infinite होता है आपको पता है कि infinite number of rational या irrational दो rational की बीच में होता है और मुझे कहा है कि 3 different example बताने हैं सुफस्ट हमारा जो हो जाएगा वह मैं क्या ले लें 0.7277 क्या लिख दें हां 72 लिख दिया और 7227 222 लीजे एक्जामपली दो होता आपको कोई भी हम बता सकते हैं उससे बड़ा होना चाहिए बस इससे ज्यादा बढ़ा है और से कम होना चाहिए और क्या है 0.7575555555 बढ़ता चला जायगा और क्या लिख दें यह लिख दें 0.808 008000 तो ऐसे देखे आप एक्जामपल आपका होता चला जायगा इनकी बीच पे हम जो तीन कम से कम दिखाएं हैं वो आपके पास एक्जाम और इर्रेषिनल क्या है तो उसको भी देख लिए तो यह लास्ट क्योंचन है आपका इस exercise का और यह क्या लिखा हुआ है आप देखिए बताना है इसमें classify करना है कि कौन सा rational है और कौन सा irrational है आप जानते हैं सारी बातों को लेकिन एक बार पूरे chapter जो भी तक पढ़ लिया ना समली जी उजी का recall करके ये question बना दिया गया है so क्या लिखा हुआ है root 3, root 23 अब आपको बताया गया था कि जो irrational होता है वो root m के type का होता है जहां m जो होना चाहिए वो non perfect square number होना चाहिए कौनसा non perfect square number हो अगर ऐसा है क्या 23 का कोई factor बन सकता है prime factor है जो कि pairs के room में complete मिले जी नहीं so क्या हो जाएगा ये ये आपका बनेगा irrational ये क्या होगा irrational हो जाएगा और ऐसे ही root के अंदर जो दिया गया है वो अब 225 है so 225 क्या perfect square number है चेक करते हैं 375 आ गया 3 से करेंगे 25 आ जाएगा 5 से करेंगे 5 आ जाएगा 5 से करेंगे 1 आ जाएगा देख लिजे इनके pairs complete है और अगर pair complete हो जाता है it means वो क्या है एक perfect square number है root के अंदर अगर perfect square number आ जाता है तो क्या कहते हैं उसको rational कह देते हैं कैसे अरे भाईया जी बिलकुल यहां पर क्या है ठीके 15 into 15 लिख सकते हैं न 15 का यह क्या हो जाएगा square root हो जाएगा plus minus लिए होता है लेकिन हम यहां पर सिर्फ दिखाते हैं कि नमर हमारे पास यह मिला यहां आप देखें 0.3796 अरे भाईया क्या दिख रहा है रुक गया है ना तो यह क्या हो क्या टर्मिनेटिंग है इसलिए क्या हो जाएगा rational number यह आप जो देखेंगे थोड़ा सा ठीक है यह यहां पर ऐसा होना चाहिए सो क्या दिख रहा आपको 478 478 यानि यही नमर क्या हो रहा है repeat हो रहा है 7.478 बार लगा हुआ है और आप जानते हैं कि इस तरीकी से कहीं बार लगा होता है तो वो क्या होता है non-terminating और recurring so recurring होता है तब भी क्या लिखा जाता है वो rational number लिखा जाता है तो यह भी rational है यह भी rational है last वाला जब ऐसा number अभी मैंने example इस से पहले position से मैंने solve करवाई थे और आपने दिखा भी था तो क्या है यह irrational number है ठीक है irrational number है अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब परके वाला आगन को प्रेस कर लें जिससे की नए वीडियो को नाटिफिशन आपको मिलता रहे और हां दोस्तों शेयर करना न भूलते हैं